Hello friends, welcome back to Pragati Mantra classes. My name is Shivangi Aggarwal. So student, जैसा कि हमारी बाल विकास की सीरीज चल रही थी और लास्ट क्लास में हम लोगों ने चैप्टर स्टार्ट किया था जिसका नाम था बाल विकास के आधार तथा उनको प्रभावित करने वाले कारक। तो वहाँ पर हमने क्या स्टार्ट किया हुआ था, अपना वंशानुक्रम को। तो वंशानुक्रम को हम पूरा समझ चुके थे कि वंशानुक्रम कैसे क्या होता है, किस तरीके से चीज़ें ट्रांसफ़र होती हैं, उसकी पूरी प्रक्रिया को हमने समझ लिया था। अब हम चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ, जहाँ पे हमें ये समझना है कि आखिर वंशानुक्रम क्या क्या प्रभाव डालता है या किस किस चीज़ पर प्रभाव डालता है। तो इसको हम पॉइंट्स में कवर करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास पहला पॉइंट है structure of structure of nervous system, जिसको हिंदी में बोला जाता है केंद्रीय। इसमें आती है हमारे पास तंत्रिका तंत्रिका तंत्र का तंत्र का बनावट, यानी कि हमारे नर्वस सिस्टम का स्ट्रक्चर किस तरीके का है, वो सब बातें इसमें आती हैं। अब इसमें हम और क्या क्या सीखते हैं कि जो बच्चा सीखता है, यानी कि जो बच्चे की लर्निंग है वो किस तरीके से होगी, बच्चे की ज्ञानेंद्रियों के बारे में, बच्चे की ज्ञानेंद्रियाँ, ठीक है, वो किस तरीके से वर्क करेंगी, यानी कि जैसे मान लो उसकी आईज़ है, नोज़ है, ईयर है, ठीक है, ये इस बात पर डिपेंड करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि जो पेरेंट्स डीफ एंड डम्प होते हैं, यानी कि जो गूंगे और बहरे होते हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि जो उनके आने वाली संतानें हों वो भी डीफ एंड डम्प हो, ठीक है। तो यही चीज़ें ज्ञान ज्ञानेंद्रियों पर डिसाइड करती हैं कि बच्चा बोल पाएगा नहीं बोल पाएगा, देख पाएगा नहीं देख पाएगा, सुन पाएगा या नहीं सुन पाएगा। तो ये सब चीज़ें हमारे किस पे डिपेंड करती हैं, हमारे स्ट्रक्चर पर, किसके, नर्वस सिस्टम के स्ट्रक्चर पर। यानी कि बच्चे का जो मेन नेचर रहने वाला है, बच्चा सीखेगा किस तरीके से, बच्चा ज्ञानेंद्रियों की हेल्प से किस तरीके से चीज़ों को ग्रहण करेगा, वो सब कुछ आता है हमारा नर्वस सिस्टम के अंदर। सेकेंड है हमारे पास इंटेलिजेंस। इंटेलिजेंस यानी कि बुद्धि। बुद्धि देखो, ज़्यादातर जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो ये मानते हैं अभी भी कि अगर कोई जो पेरेंट्स हैं वो बहुत इंटेलिजेंट है तो उनसे जो होने वाली संतानें होंगी वो भी बहुत इंटेलिजेंट होंगी। वहीं अगर कोई पेरेंट्स, किन्हीं पेरेंट्स की अगर जो इंटेलिजेंस है, बुद्धि है, आईक्यू लेवल है कम है, तो उनसे होने वाली संतानों का भी आईक्यू लेवल कम होगा, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस है। साथ ही साथ स्पेयरमैन साहब ने भी एक बात करी थी किसके बारे में, जनरल इंटेलिजेंस के बारे में और स्पेसिफिक इंटेलिजेंस के बारे में। जनरल इंटेलिजेंस और स्पेसिफिक इंटेलिजेंस। तो उन्होंने यहाँ पे यही चीज़ बोली थी कि जनरल इंटेलिजेंस को हम क्या बोलते हैं, सामान्य बुद्धि। तो इन्होंने यही बोला कि सामान्य बुद्धि का मेन जो रिलेशन होता है वो हमारे वंशानुक्रम से होता है। अगर पेरेंट्स में ये सामान्य बुद्धि ज़्यादा है तो बच्चे में भी सामान्य बुद्धि ज़्यादा ही होगी। साथ ही साथ इन्होंने एक चीज़ और बोली कि बुद्धि को हम कभी भी घटा या बढ़ा नहीं सकते। बुद्धि जिस बच्चे में जितनी है वो उतनी ही रहेगी, केवल हम क्या कर सकते हैं, हम उसको तेज़, हम उसको शार्प कर सकते हैं, ठीक है, बाकी हम बुद्धि को किसी को घटा बढ़ा नहीं सकते। तो उन्होंने ये बात बोली इंटेलिजेंस के बारे में। तो सीधा सीधा हमें समझ में आ रहा है कि यहाँ पे सीधा सीधा किसका प्रभाव है, वंशानुक्रम का प्रभाव है। पेरेंट्स इंटेलिजेंट तो बच्चे भी इंटेलिजेंट, पेरेंट्स के पास ज़्यादा बुद्धि तो बच्चों के पास भी ज़्यादा बुद्धि, ठीक है। इसको कभी भी हम अपनी तरफ से बना नहीं सकते, इस पर वातावरण का ऐसा कोई प्रभाव खास नहीं पड़ता। केवल हम उस बुद्धि को स्लो कर सकते हैं, फास्ट कर सकते हैं, लेकिन बुद्धि को हम घटा बढ़ा नहीं सकते, ठीक है। इसके बाद थर्ड आता है हमारे पास effect on effect on instinct, यानी कि मूल प्रवृत्तियों पर प्रभाव। इंस्टिंक्ट्स को हिंदी में बोला जाता है मूल प्रवृत्तियाँ। देखिए एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि इंस्टिंक्ट के बारे में अगर किसी का नाम सबसे ज़्यादा हमारे सामने आता है तो वो है मैकडुगल साहब, मैकडुगल, ठीक है। और इनके बारे में क्वेश्चन भी कई बार आपसे पूछा जाता है। जो फेमस क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में, स्पेशली यूपी टेट के एग्जाम में पूछा जाता है, तो वो ये कि मैकडुगल साहब ने कितने टाइप की इंस्टिंक्ट बताई थी, तो उन्होंने बताई थी फोर्टीन टाइप की इंस्टिंक्ट्स। मेनली इन्होंने फोर्टीन टाइप की इंस्टिंक्ट्स बताई थी। वैसे जब आप अलग अलग बुक्स को रीड करोगे तो आपको अलग अलग देखने को मिलेगी। अब इसका क्या मतलब है मूल इंस्टिंक्ट का? इसका मतलब है कि जो बच्चे का बिहेवियर है, बच्चे का जो नेचर है वो किस तरीके का रहेगा, ये बात डिपेंड करती है वंशानुक्रम पर। यानी कि अगर मान लीजिए कि पेरेंट्स जो हैं बहुत गुस्से वाले हैं, ठीक है, उनका नेचर इसी तरीके का है कि वो बहुत जल्दी से अपना टेम्परामेंट खो देते हैं, तो बच्चा भी बहुत ज़्यादा चांसेस है कि बच्चे का भी जो टेम्परामेंट है वो भी इसी तरीके का होगा। मान लो कि पेरेंट्स शांत रहते हैं, सबसे अच्छे से बात करते हैं, तो वहीं बच्चे का जो नेचर है वो भी उसी तरीके का रहेगा। या फिर मान लो कि पेरेंट्स किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा डरते हैं, तो बच्चे के अंदर भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो चीज़ आए। तो इन्होंने यहाँ पे कुछ मूल प्रवृत्तियाँ बताई गई हैं और उनसे होने वाले व्यवहार बताए गए हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, चलिए इनको देखते हैं। तो देखिए students, ये कुछ मूल प्रवृत्तियाँ और इनसे होने वाले जो संवेग उत्पन्न होते हैं हमारी शरीर में, हमारे नेचर में, उनको बताया गया है। तो सबसे पहला हमारी अगर मूल प्रवृत्ति है किसी चीज़ से भागने की, पलायन करने की, तो उसकी वजह क्या है, हमारा डर। यानी कि उस टाइम पे जो हमारा इमोशन हावी होता है हम पे, वो होता है भय, डर। फिर इसके बाद है निवृत्ति, यानी कि किसी चीज़ से हम बिल्कुल एकदम होता है ना कि कंप्लीट हो चुके हैं, भर चुके हैं एकदम ऊपर तक, तो वो क्या है, घृणा। नेक्स्ट है हमारे पास जिज्ञासा, और इसका हमारा संवेग होता है आश्चर्य।
नेक्स्ट है हमारे पास युयुत्सा, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे हमारे अंदर क्रोध देखने को मिलता है। नेक्स्ट है आत्मगौरव, यानी कि जब हमें किसी पॉजिटिविटी की फीलिंग होती है तो ये हमारा उससे रिलेटेड संवेग होता है। अब क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है आपसे कि जो पलायन है उससे रिलेटेड होने वाला संवेग बताइए, या फिर भय जिस मूल प्रवृत्ति की वजह से होता है उसका नाम बताइए। तो आपको ये दोनों चीज़ें ही याद होनी चाहिए अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट पॉइंट है हमारे पास Effect on Nature, यानी कि हमारे जो स्वभाव है उस पर कैसा प्रभाव पड़ता है। तो जनरली ऐसा देखा गया है कि अगर हमारे पेरेंट्स बहुत शांत रहते हैं, ठीक है, तो बच्चा भी जो होगा बहुत शांत रहेगा, ठीक है। या फिर जो पेरेंट्स हैं बहुत सोशलेबल है, मतलब बहुत ज़्यादा सामाजिक हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि बच्चा भी जो हो वो भी सबसे घुलना मिलना उसे पसंद हो। वहीं अगर मान लीजिए जो पेरेंट्स हैं बहुत गुस्से वाले हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो बच्चा है वो भी क्रोधी उत्पन्न हो, ठीक है, उसमें भी बहुत ज़्यादा क्रोध हो। तो यही बोलता है हमारा वंशानुक्रम। अब इसके ही बेसिस पे शेल्डन साहब ने क्या करा था, तीन तरह के, ठीक है, पर्सनालिटीज़ एक तरह से हमारी डिवाइड कर दी थी, जिसके नाम है हमारे पास विसेरोटोनिया, इंग्लिश में और हिंदी में सेम ही इनकी प्रोनाउंसिएशन है। उसके बाद है सोमेटोटोनिया और नेक्स्ट है हमारे पास सेरेब्रोटोनिया। अब इन सब का क्या मतलब है, इन्होंने जो डिवाइड करा था, क्लासीफाई करा था लोगों को, वो किस पे बेसिस पे करा था, उनके नेचर के बेसिस पे, ठीक है। अब देखो ये वाले जो हैं विसेरोटोनिया, ठीक है, ये कौन से हैं, बिल्कुल जो बहुत ज़्यादा सोशलेबल हैं, जो बहुत ज़्यादा सामाजिक हैं, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा सामाजिक हैं, ठीक, इन्हें हंसना बोलना, खुश रहना, लोगों से घुलना मिलना सब कुछ बहुत पसंद होता है। इसके बाद है हमारे पास सोमैटोटोनिया। ये क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा गुस्सैल होते हैं, बहुत ज़्यादा क्रोधी टाइप के होते हैं, ठीक है, इन्हें गुस्सा बहुत जल्दी आता है, छोटी छोटी बातों पर ही अपना टेम्परामेंट लूज़ कर देते हैं, बहुत जल्दी, बहुत ज़्यादा इनमें इमोशनल इम्बैलेंस होता है, अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते। इसके बाद है हमारे पास सेरेब्रोटोनिया। ये कैसे होते हैं, बिल्कुल शांत रहने वाले, बिल्कुल शांत रहने वाले, ठीक है, और बिल्कुल काम, बहुत ज़्यादा इन्हें किसी से बात बात करना पसंद नहीं होता, ठीक है, इन्हें चिंतन करना अच्छा लगता है, किसी बात के बारे में सोचना, गहराई से सोचना, ये सब चीज़ें इन्हें अच्छी लगती हैं, बिल्कुल शांत रहना इनका स्वभाव होता है। अब इसी तरीके से हम चलते हैं कि हमारी बॉडी पर किस तरीके से इफेक्ट पड़ता है, यानी कि जो हमारा बॉडी स्ट्रक्चर होता है उस पर जो वंशानुक्रम है वो कैसे प्रभाव डालता है। तो देखिए नेक्स्ट है हमारे पास शारीरिक गठन यानी कि Physical Structure. अब ये तो आपने देखा ही होगा कि बहुत सारे पेरेंट, जैसे हम कहते हैं ना कि जब बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है या फिर बचपन में भी हम बोलते हैं ना कह रहे तो अपनी मम्मी पे गया है या अपने पापा पे गया है, अपने दादाजी पे गया है, दादी जी पे गया है, बुआ पे गया है, तो वो हम कैसे बोलते हैं उसका Physical Structure देख के, ठीक है, यानी कि जो उसका शारीरिक गठन होता है कि वो छोटा है, मोटा है, काला है, गोरा है, पतला है, इन सब के बेसिस पे। तो अब क्रेशमर साहब ने क्या करा, शारीरिक गठन के बेसिस पे तीन टाइप से फिर से लोगों को डिवाइड कर दिया। अब ध्यान रखिएगा क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस तरीके से ही पूछा जाता है कि शारीरिक गठन के बेसिस पे किसने लोगों को कैटेगराइज करा या फिर स्वभाव के बेसिस पे किसने करा। तो ध्यान रखिएगा शारीरिक गठन पे करा था किसने, क्रेशमर ने, और स्वभाव के बेसिस पे करा था शेल्डन साहब ने। तो देखिए क्रेशमर साहब ने तीन टाइप्स के लोग बताए हमें। पहले होता है पिकनिक, ठीक है। अब पिकनिक के नाम से समझ में आ रहा है, जब हम पिकनिक पे जाते हैं तो क्या करते हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें खाते हैं, घर से नया नया हम खाना बनवा के लेके जाते हैं ना, ठीक है, कि कुछ स्पेशल लंच लेके जाते हैं। तो ऐसे ये टाइप के लोग होते हैं, इन्हें ना खाना पीना बहुत पसंद होता है, और जिसकी वजह से होता क्या है कि ये कैसे होते हैं जनरली, खूब मोटे ताज़े, ठीक है, खूब मोटे होंगे, इनका पेट निकला हुआ होगा, ठीक है, हाइट में कैसे होंगे, छोटे होंगे और बहुत खुश रहने वाले होंगे। इसी तरीके से नेक्स्ट है एथलेटिक। अब आपने देखा होगा एथलेटिक्स कौन होते हैं, किन लोगों को बोलते हैं एथलेटिक्स, जो गेम से रिलेटेड होते हैं, जो किसी तरीके का गेम्स खेलते हैं, है ना। तो अगर कोई गेम खेलता है तो जनरली उसकी बॉडी क्या रहती है, फिट रहती है। तो जो एथलेटिक होते हैं उनकी बॉडी कैसी रहती है, एकदम फिट, ना ये मोटे होते हैं ना ये पतले होते हैं, इनकी बॉडी एकदम आपको सुडौल मिलेगी, ठीक है। कहीं से भी ऐसा नहीं है कि कहीं से फैट है या मोटे हैं, नहीं, आपको ऐसा कभी नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है एथेनिक, एस्थेनिक। एस्थेनिक वो लोग होते हैं जिनका जो शरीर होता है बहुत ही दुबला पतला, बहुत ही दुबले पतले होते हैं, एकदम थिन, ठीक है। इन्हें खाने पीने का इतना कोई शौक नहीं होता, ठीक है। जनरली क्या होता है कि थोड़ा सैड रहते हैं, थोड़ा इन्हें अकेले रहना पसंद होता है, तो इस टाइप के लोग होते हैं एस्थेनिक। अब हम चलते हैं अपने सिक्स पॉइंट की तरफ, जो कि हमसे कहते हैं व्यवसाय के बारे में, यानी कि वोकेशनल, वोकेशनल यानी कि व्यवसाय। तो इस पे जो रिसर्च करने वाले साइकोलॉजिस्ट थे वो थे हमारे पास कैटल साहब। और कैटल साहब ने ये देखा कि जब इन्होंने अमेरिकी जो साइंटिस्ट थे, साइकोलॉजिस्ट थे, जब उन्होंने इस पर रिसर्च करी तो उन्होंने देखा, उन्होंने कुछ 800 कुछ लोगों पे, शायद 885 ऐसा कुछ फिगर्स थी, इन लोगों पे इन्होंने क्या करी थी, रिसर्च करी थी। और इन्होंने देखा कि जिनके पेरेंट्स जिस प्रोफेशन में हैं, ठीक है, ज़्यादातर लोगों ने वही प्रोफेशन चूज़ करा। ऐसा तो हम अपने घरों में भी देखते हैं मोस्टली कि जो हमारे फॉर फादर्स जिस सेक्शन में होते हैं वहीं पे हम लोग भी कहीं ना कहीं उसकी तरफ हमारा रुझान बढ़ जाता है। जैसे कि मान लो कि अगर आपके घर में बहुत सारे I S P C S लोग हैं, ऑफिसर्स रैंक के लोग हैं, तो आपका भी कहीं ना कहीं उसकी तरफ झुकाव हो जाएगा। या फिर आपके मान लो फैमिली में बहुत सारे लोग टीचर्स हैं, या आपकी फैमिली में अपना फैमिली बिजनेस है, तो आपका झुकाव ऑटोमेटिकली कहीं ना कहीं उस तरफ हो जाता है। तो यही बोलता है हमसे व्यवसाय। इसके बाद है लास्ट हमारे पास सोशल स्टेटस। सोशल स्टेटस, ठीक है। सोशल स्टेटस में हमने क्या देखा कि अगर मान लो कि कोई पेरेंट्स हैं जिनका सोशल स्टेटस बहुत हाई मेंटेन्ड है अपनी सोसाइटी में, ठीक है, मान लो कि कोई फैमिली है जिसमें कि सारे के सारे लोग ना लीडरशिप में हैं, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि उनके बच्चे भी लीडर्स में चले जाएं, ठीक। जैसे कि आपने देखा होगा पूरी गांधी फैमिली की अगर मैं हिस्ट्री उठा लूँ, या फिर आ, हम अगर बॉलीवुड की बात करें तो पूरा कपूर फैमिली की आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, शम्मी कपूर, रणबीर कपूर और करीना कपूर, करिश्मा कपूर, ये सारे क्या है, कपूर्स हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये जो काम है ये तो खैर वोकेशनल में आ जाएगा कि ये फॉलो हो रहा है। तो ऐसे इनके स्टेटस की बात है, तो अगर इनका स्टेटस फैमिली का, पेरेंट्स का अच्छा है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो बच्चों का स्टेटस है सोशली, ठीक है, वो भी मेंटेन रहेगा, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। कहीं ना कहीं ये दोनों पॉइंट्स ना हमारे आपस में इंटरलिंक करते हैं। जितना अच्छा हमारा वोकेशन होगा, जितना अच्छा हमारा व्यवसाय होगा, उतना ही अच्छा हमारा सोशल स्टेटस भी होगा, ऑब्वियस बात है, ठीक है। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हैं। वंशानुक्रम का पूरा टॉपिक आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा, क्लियर भी है। तो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि आने वाले सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइम से मिलते रहें। प्लस इस क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक पढ़ते रहिए। All the very best.